नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब किजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naysubha.org naisubeh.org नई सुभा कुकिंग फ्रिटोरियल्स में खुश्राम दीद मैं हूँ प्रिजा हुसेन और हमारा आज का टॉपिक है रेसिपी ओफ चिकन धाबा कढ़ाई चिकन धाबा कढ़ाई बनाने के अज़्जा चिकन एक किलो तही एक पाव प्यास एक मीडियम साइस चॉप्ट अद्रक एक टेबिल स्पून चॉप्ट लैसन एक टेबिल स्पून चॉप्ट लाल मिर्चों का पावडर वन टी स्पून कुटावा जीरा तूटी स्पून कुटावा धनिया वन टी स्पून हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर हाफ टी स्पून नमक हस्पिजाइका कुकिंग ओईल हाफ कप हरी मिर्चें चार से पाँच अदद और गार्णिश करने के लिए हरा धनिया और बारी कटी हुई अद्रक चिकन ढाबा कढ़ाई बनाने के लिए सबसे पहले हम चिकन को दही और मसालों के साथ मैरिनेट करेंगे मैरिनेट करने के अज्जा एक पाउ दही में 1 टी स्पून लाल मिर्चों का पाउडर 2 टी स्पून कुटावा जीरा 1 टी स्पून कुटावा धनिया हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर और हस्पिज आय का नमक शामिल करके तमाम इंग्रीडियन्स को दही में अच्छा सा मिक्स करेंगे फिर इस दही के मिक्स्चर में एक किलो चिकन को आदे घंटे तक मेरिनेट कर देंगे जब चिकन को मेरिनेट किये हुए आदा घंटा हो जाए तो फिर एक कुकिंग पैन में हाफ कप कुकिंग आयल शामिल करेंगे जिसमें चार हरी अलाइची और चार लॉंगे शामिल करेंगे जब ऑइल हलका सा गरम हो जाए तो इसमें एक प्यास चॉप्ट कीवी सौधे करेंगे जब प्यास सौधे हो जाए तो हम इसमें चॉप्ट कीवी अद्रक लेसन शामिल करके फ्राई करेंगे जब अद्रक लेसन की अच्छी सी खुश्पू आने लगे तो हम इसमें ये मेरिनेटर्ड चिकन शामिल कर देंगे और साथ ही चार मीडियम साइस टेमाटर क्यूप्स में काटके शामिल कर देंगे जब कुकिंग का अमल शुरू हो जाए तो हम छूले की आच को दमवाली कर देंगे या हल्की कर देंगे और पैन को कवर कर देंगे और 30-40 मिनट के लिए चिकन को गलने के लिए छोर देंगे 30-40 मिनट के बाद जब हमारी चिकन अच्छी सी गल जाए तो हम चूले की आँच को मीडियम करके चिकन कढ़ाई को भून लेंगे इतना भूनेंगे कि जो हमने इसमें ओयल शामिल किया था वो वाज़ होने लगे जब ओयल वाज़ होने लगे तो हम इसे बारी कटी हुई अद्रक और धन्ये से गार्निश करेंगे पैन को कवर कर देंगे और मज़ेदार सी चिकन धाबा कढ़ाई सर्फ कर सकते हैं ये थी हमारी आज की रेसिपी चिकन धाबा कढ़ाई मिलते हैं आप से नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए अल्ला हाफिज ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानिब से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराए इस्तमाल कीजिए